नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि हम लोग अब पूरी तरीके से नेक्स्ट वीक से जो नेक्स्ट हफ्ता शुरू होने वाला है उसमें कॉन्सेप्चुअल वे में हम बजट के एरा में आ जाएंगे। और आपको पता है अर्निंग में भी हमारे पास बैंक्स के आउटकम होंगे, बैंक्स के रिजल्ट होंगे। तो ऐसे सिनेरियो में गवर्नमेंट देखिएगा back to back, back to back statement कर रही है, बैक टू बैक सर्वे आ रहे हैं और बजट में क्या-क्या हो सकता है और किन चीज़ों को लेकर इस साल हम ग्रो करेंगे। या लाइक आपको जो भी डिप मिल रहा है, मैं फिर से कहूँगा जो भी डिप मिल रहा है आपको मार्केट में, इसको एज एन अपॉर्चुनिटी लीजिए और बाय करिए, इन्वेस्टमेंट करिए, क्योंकि इन्वेस्टमेंट एक ऐसी चीज़ है जो आपको पैसा बना के देती है at the time of budget also और at the time in long run too. तो अगर आप देखेंगे तो एनडीटीवी की अपडेट आ चुकी है और पूरा देखिएगा रिपोर्ट आई है। आप देखेंगे पूरा क्लियर सर्वे आया है हर एक पर्टिकुलर, यानी कि कोई ऐसी वेबसाइट नहीं होगी जिस पे ये सर्वे नहीं डाला गया हो। और ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि नेक्स्ट वीक, इस वीक हम लोगों ने काफ़ी अनसर्टनिटी देखी, काफ़ी गिरावट देखी, सब कुछ देखा। नेक्स्ट वीक से वी आर होपिंग that कि पूरा सिनेरियो चेंज होगा, जो सिनेरियो है वो पूरी तरीके से चेंज होगा। और इंडिया ऑप्टिमिस्टिक है कि वो जीडीपी ग्रोथ करेगा एफ वाई ट्वेंटी में भी 6.5% की। तो आप समझ सकते हैं अगर इंडिया 6.5% की जीडीपी ग्रो करता है किसमें, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में 2023-24 में, तो इंडिया वर्ल्ड की largest leading economy, growing economy, आ, कहलाएगा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में, जो कि बहुत बड़ी बात होगी। तो आप देखेंगे अकॉर्डिंग टू द सर्वे, अब सर्वे कहाँ से आया, सर्वे कितना ऑथेंटिक होता है ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और ये बात देखिएगा लॉन्ग टर्म में पैसा जब आप लगा रहे हो एक साल, दो साल, तीन साल के लिए, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है कि डेलॉइट ने देखिएगा ये सर्वे किया है। और आपको बता देना चाहता हूँ क्लियरिटी क्रिस्टल फैक्ट के साथ देखिएगा ये सर्वे आया है। Among the industry sector, industries को देखिएगा टैकल किया है, chemical 72%, capital good 70%, energy 67%, expressed confidence in a growth being high. तो आप समझ सकते हैं कि इस समय 4-5 सेक्टर पे तो पूरा क्लियर फोकस है सरकार का, और आप समझ सकते हैं और उसी के बेसिस पे ये सर्वे किया गया है। और आप देख सकते हैं a survey of the Indian businesses, यानी जितने भी इंडियन बिजनेसेस हैं, leader show that the majority of them, जितने भी मैक्सिमम है अबाउट 60% आर ऑप्टिमिस्टिक, यानी कि पूरी तरीके से मंदी का कोई भी माहौल नहीं है, किसी भी तरीके का पैनिक नहीं है, posting above 6.5% growth during the 2023-24। अब ये, ये थोड़ा सा वाइड डेटा है, मैक्रो डेटा है। यहाँ पे ये 10 इकोनॉमिस्ट ने, पांच इकोनॉमिस्ट ने यस नो यस नो नहीं करा है, क्वेश्चन का यस नो यस नो नहीं करा है। यहाँ पे डेटा मेजॉरिटी ऑडियंस से, मेजॉरिटी बिजनेस से, मेजॉरिटी इंडस्ट्री लीडर से उठाया गया है, इसलिए ये ऑथेंटिक है। The survey said business leader who are chief experience officers in India are confident. अब आप समझिएगा, जो भी बिजनेस ट्रैक किए गए हैं, जो भी बिजनेसेस की बात हुई है इस पर्टिकुलर सर्विस में, तो उसमें देखिएगा डेटा लिया गया चीफ एक्सपीरियंस ऑफिसर्स, तो आप समझ सकते हैं वो पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट हैं कि नेक्स्ट बजट में आपको देखिएगा economic growth across the sector देखने को मिलेगी और गवर्नमेंट इसमें बहुत बड़ा फ्यूलिंग और पंपिंग करेगी। पोटेंशियल ग्लोबल स्लोडाउन और जियोपॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी के रहते हुए भी देखिएगा ये चीज़ पाएंगे, और अगर ये पा गए तो इंडिया फिर लीडिंग देखेगा थोड़ा सा एक इकॉनमी में आने लगेगा आने वाले सालों में। और आप समझ सकते हैं जब पूरा वर्ल्ड पैनिक में है और उस समय अगर आपके लिए आपके पर्टिकुलर, आपके पर्टिकुलर कंट्री पर इकॉनमी पर लोग बेट कर रहे हो तो ये बड़ी बात है। इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करने के लिए भी तो आप देख सकते हैं industry chemical 72%, capital good 70%, energy 67%, बहुत अच्छी ग्रोथ दिखा रहे हैं। और अगर आप देखते हैं कि felt that government initiative, जो भी गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले रही है, गवर्नमेंट हर एक सेक्टर में जो जो पीएलआई स्कीम ला रही है, पंपिंग कर रही है, रिलैक्सेशंस दे रही है, एक्सपोर्ट पे फोकस दे रही है, बैंकिंग दो पीएसयू बैंक जो देखिएगा इंप्रूव हो रहे हैं, फॉरेक्स हमारे स्टेबल हैं, इंफ्रा पे देखिएगा वर्किंग हो रही है, ये सारी चीज़ें देखिएगा शो कर रही हैं कि इन सब चीज़ों का देखिएगा फ्यूलिंग और देखिएगा जीडीपी ग्रो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। Budget would define the Amrit Kaal agenda for India, fuel the economy to remain resilient, continue to grow at a healthy pace while balancing concern inflation and global risk. यानी कि सब कुछ कंट्रोल करते हुए हमें स्टेबिलिटी को, ग्रोथ को बनाए रखना है, सब कुछ कंट्रोल करते हुए, बैलेंस करते हुए, ये बड़ी बात है। The critical to this growth will be pace of the capital expenditure. और आपको पता है ये मोदी गवर्नमेंट का लास्ट बजट है, आप समझ सकते हैं इस सरकार का लास्ट बजट है। और आपको पता है इस बजट में चाहे आप एक्सपेंडिचर की बात करें, चाहे आप इंफ्रा की बात करें, चाहे आप डेवलपमेंट की बात करें, ये सारी चीज़ें की जाएंगी और देखिएगा आम आदमी को खुश करने का प्रयास किया जाएगा। और आपको पता है जब आप प्रयास करोगे तभी आप अगली सरकार बना पाओगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे अगर ये कुछ भी ग्रोथ के लिए लाते हैं, कुछ भी ग्रोथ के लिए लाते हैं तो वो सीधा कैपिटल मार्केट में लिक्विडिटी बूस्टर का काम करेगा और तुरंत देखेगा कैपिटल मार्केट इस पे जंप और रिएक्ट करेगा। तो अगर आप देखेंगे the statement from the Deloitte said this proportion had increase by 12% from the previous year survey. तो आप समझ सकते हैं कि कितनी तेज़ी से चीज़ें बदल रही हैं। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप देखिए, प्राइवेट पार्टनरशिप बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं।
और भी देखिएगा प्राइवेट कंपनीज बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं, न्यू स्टार्टअप ग्रो हो रहे हैं इंडिया में, और ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं दिख रही हैं। और आप ये पूरी जगह पे देखिएगा जाके पढ़ सकते हैं कि ये बजट देखिएगा बहुत बड़ा क्वेश्चन लेके आएगा हमारी इकॉनमी के लिए और ग्लोबल रिस्क को देखते हुए भी। तो अगर आप देखेंगे मोस्ट ऑफ द बिजनेस देखिएगा प्लेयर क्या है, लीडर क्या है, ऑप्टिमिस्टिक हैं, ये जो कि अच्छी बात है क्योंकि वो बिजनेस कर रहे हैं, उनको आउटलुक ज़्यादा अच्छी तरीके से पता होता है। और अगर उनको देखिएगा हमारा ग्लोबल मार्केट अच्छी तरीके से टैकल कर ले जाए तो इंडिया का कैपिटल मार्केट 2023 में सबसे तेज़ी से ग्रो होगा। तो आप समझ सकते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। जो नेक्स्ट पर्टिकुलर ये सर्वे देखिएगा कैपिटल मार्केट के क्लोज होने के बाद आया था, stock market के क्लोज होने के बाद आया था। तो नेक्स्ट पर्टिकुलर देखिएगा वीक में इसका इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.